अगर कुछ लोग नहीं होते तो आज शायद में आन नहीं होते आज आपसे बात कर पा रहा हूँ क्योंकि मुझे लाइफ में सेकिंड चांस मिले 5 जनवरी 2023 ये है रिशब पंत की दूसरी डेट आफ बर्थ कुछ दिनों पहले टीम इंडिया के चोटल विकेट कीपर बैट्समन ने अपने सोशल मीडिया एकाउंट में अपना डी ओ बी याने की डेट आफ बर्थ बदल दिया था NCA में रिहाब कर रहे पंत इसके बाद से ही सुर्खियों में आ गये थे असल में 4 अक्टूबर 1997 में पैदा हुए पंत ने ऐसा क्यों किया अब उसकी वज़ा सामने आ गई है इसकी वज़ा और किसी ने नहीं बलकीरी शब पंत ने खुद ही बताई दरसल पंत का पिछले साल 30 जिसंबर को एक भयानक एकसिडेंट हुआ था इस दुरगटना में वो बुरी तरह से घायल हो गया थे मामला इतना गंभीर था कि 5 दिनों के इलाज के बाद 5 जनवरी को पंत ने ठीक से आखे खोली थी इसलिए उन्होंने सोशल मीडिया पर अपना DOB बदल कर 5 जनवरी 2023 कर दिया आज National Doctors Day के मौके पर पंत ने एक फार्मियसूटिकल कंपनी की हैश्टेग सेकंड बर्थ डेट कैम्पेन में हिस्सा लिया पंत ने इस दौरान क्या कुछ कहा आपको वो सुनाते हैं अगर कुछ लोग नहीं होते हैं तो आज शायद में आन नहीं होते हैं आज आपसे बात कर पा रहा हूँ क्योंकि मुझे लाइफ में सेकंड चांस मिला 4th October 1997 को मान ने पहला चांस दिया और एक्सिडेंट के बाद डॉक्टर्स ने दूसरा सेकंड चांस तो कैच लेने का भी नहीं मिलता पर मुझे डॉक्टर्स ने लाइफ में सेकंड चांस दिया उन्हें जितना भी थैंक्स बोलू कम है इसलिए सन फार्मा के इस इनिशिटिव के साथ आज अपना सेकंड बिर्ट डेट अपने डॉक्टर्स को डेडिकेट कर रहा हूँ बस एक छोटा सा तरीका है तो थैंक दे आप भी आज अपने हैश्टैग सेकंड बिर्ट डेट उन्हों डॉक्टर्स को डेडिकेट कर सकते हैं जिन्होंने आपको या आपके किसी करीबी को लाइफ में सेकंड चांस दिया इस कैम्पेन का मकसट डॉक्टर्स के योगदान को सम्मान करना है वो डॉक्टर्स जो हर दिन खुद के बारे में ना सोचकर अपने पेशेंट्स का इलाज लगातार करते रहते हैं